Hello guys, welcome back to the channel. तो गाइस कैसे हो आप लोग? I hope सब अच्छे होंगे, सब मस्त होंगे। तो गाइस आप लोग देख रहे होंगे कि हम बहुत देर दिनों बाद जो है कि वीडियो अपलोड कर रहे हैं और मेरे पीछे आप लोग देख रहे होंगे कि इस वक्त मैं जो हूँ वो अपने पंजाब में हूँ, अपने घर में। तो बहुत दिनों बाद थंबनेल देख के तो आप समझ जाएंगे ही, लेकिन मैंने सोचा कि एक्चुअली वीडियो बनाने का मन तो नहीं था गाइस, लेकिन मैं बहुत दिनों बाद मैंने सोचा कि वीडियो बनाता हूँ। तो चलिए आपको बताता हूँ कि वीडियो एक्चुअली में हुआ क्या। एक्चुअली मैं पिछली बार जब मैंने वीडियो अपलोड की थी तो मैं सिंगरौली में था और सिंगरौली में से मैं यहाँ कैसे आया और यहाँ आने का रीज़न क्या था वो सब के बारे में आपको बताता हूँ। तो गाइस बात ये थी कि मेरी मम्मी को एक्चुअली आप देखे होंगे गाइस पिछले व्लॉग में जो था कि मेरी मम्मी को आज से करीबन 15-20 साल पहले ही पैरालिसिस का अटैक हुआ था। तो अटैक होने के बाद भी हम लोगों ने काफ़ी ज़्यादा ट्रीटमेंट कराया था और काफ़ी ज़्यादा ट्रीटमेंट कराने के बाद भी वो करीबन मतलब एक हिसाब से वो बहुत ज़्यादा ठीक थी, अपने मतलब बिना किसी के सहारे के चलती फिरती थी, खाना भी बना लेती थी खुद से, नहाना धोना सब कुछ, एकदम उठना बैठना चलना फिरना बोलना हंसना सब कुछ अच्छा से एकदम अच्छे से चल रहा था। लेकिन पिछली गाइस पिछले जो आपके पिछले महीने फरवरी में करीबन मेरे से मतलब हम हम और मेरा भाई आप लोगों ने जैसे देखा ही कि हम लोग सिंगरौली में ही थे और मेरी पूरी फैमिली जो थी, मेरे मम्मी पापा और क्या नाम है जो मेरी सिस्टर थी, मेरी भाभी थी, सब लोग पंजाब में थे। तो सडनली हुआ क्या गाइस कि मेरे से मम-, मेरी, मेरी और मम्मी की कंटिन्यू मतलब रोज़ बात होती थी, दिन में भी होती थी और रात में भी। करीबन जब मैं ड्यूटी जाता था रात में तो 9 बजे करीबन 9 से एक आध एक घंटा 2 घंटे 9 बजे से लेके काफ़ी बातें होती रहती थी। तो गाइस हुआ क्या सडनली कि चौदह तारीख चौदह फरवरी को मैंने अपनी मम्मी को रात में फ़ोन किया तो किसी ने फ़ोन रिसीव नहीं किया। तो मैंने भी सोचा कि मैं क्या शायद बिज़ी होंगी, चलो देखेंगी तो वो खुद से फ़ोन करेंगी कि भाई फ़ोन मेरे बेटे का फ़ोन आया है तो फ़ोन रिप्लाई तो करेंगी ही। लेकिन गाइस वो फ़ोन नहीं किया उन्होंने और मुझे भी काम वगैरह में बिज़ी हो गया तो इस वजह से मैं भी फ़ोन नहीं कर पाया।
तो हुआ क्या कि मैंने सोचा कि भाई अब रात में साढ़े दस ग्यारह बज गया है तो मैं सुबह करूँगा कॉल। और गाइस इत्तेफाक से ऐसा हुआ कि मैं सुबह भी जब ना, मैं हमेशा पाँच बजे जब ड्यूटी करके आता था तो मैं दस, ग्यारह, बारह बजे से पहले सो के नहीं उठता था। तो उस दिन उस दिन ऐसा पता नहीं क्या हुआ कि मैं बड़ा वाला जो मेरा भाई था, ब्रदर था, वो वो भी नौ, साढ़े नौ, दस बजे ऑफिस जाता है तो वो भी उठा। तो उसके साथ साथ मैं भी दस बजे, नौ बजे करीबन उठ गया। पाँच बजे रात भर ड्यूटी में किया, ड्यूटी गया था और सुबह मैं पाँच बजे आया हूँ, पाँच बजे सोया और नौ बजे उठा। उठ के और अपना फ्रेश वगैरह होके, ब्रश वगैरह करके और मैं और मेरा ब्रदर जो है, हम लोग वो साढ़े नौ बजे अपनी मामी के घर पे जो थे, आप लोगों को जैसे पता है पिछले व्लॉग में जो देखते हैं मेरे वीडियोस कि मैं हम लोग वहाँ नाश्ता करने गए। और जैसे ही गाइस हम वहाँ नाश्ता करने गए ही हैं, मेरे भाई ने कर लिया था नाश्ता और मैंने पहला ही निवाला मुंह में डाला था कि भाई भाई भाभी जो थी भैया को काफ़ी देर से फ़ोन कर रही थी। और जैसे भैया ने फ़ोन उठाया है, फ़ोन उठाते ही उन्होंने बताया कि मम्मी को एक्चुअली मैं अचानक से तबीयत ख़राब हो गई है, चाहे मम्मी बेहोश हो गई है ऐसे वैसे। तो हम लोग वहाँ से बहुत परेशान हुए। हम लोग कैसे न कैसे करके पंद्रह तारीख को, और पंद्रह तारीख को हम लोग कैसे न कैसे बनारस पहुँचे। बनारस पहुँचते ही वहाँ से ट्रेन पे बैठ के और हम लोग जलंधर आए। और जब आए हैं तो हमें पता चला कि मम्मी को ब्रेन हेमरेज हो गया है। और ब्रेन हेमरेज भी गाइस इतना ज़्यादा ख़तरनाक हुआ। और हुआ कैसे कि जैसे रोज़ की तरह ही मम्मी मम्मी का यही था कि भाई रोज़ मम्मी मेरी आठ, साढ़े आठ बजे सवेरे उठ के गीज़र पर पानी गर्म रहता था, अपना नहाना धोना, खुश रहती थी, एकदम हंसती खेलती और आठ, साढ़े आठ बजे नहाती थी जाके। तो उस दिन भी वही कंडीशन हुई, घर वाले भी बताते पापा लोग कि उस दिन भी वही है कि आठ, साढ़े आठ बजे मम्मी नहाने गई और नहाने गई है और भाभी लोग को बोल के गई है कि हम नहा के आके तो फिर नाश्ता करते हैं। और अच्छी भली गई है, नहाई है रोज़ की तरह, नहा के बाथरूम में और कपड़ा भी पहन ली और जब कुर्सी से उठने लगी तो वहीं गिर गई और वहीं गिर गई है कुर्सी पे ही बैठी बैठी। तो उनको भाई भाभी ने आवाज़ सुनी और दीदी ने, तो वो जैसे गई हैं तो देखा तो मतलब उनके मुंह वगैरह से ना ब्लड और झाग वगैरह कुछ निकल रही थी। तो अब घर पे हम दोनों लड़के तो थे नहीं गाइस, तो मम्मी आ, मम्मी थी और पापा थे, और पापा भी बुज़ुर्ग और दीदी और भाभी थी, इनको कुछ समझ में नहीं आया कि क्या हो गया। ये हड़बड़ाते हड़बड़ाते रोते रोते कैसे कैसे करके मम्मी को बुलाए तो मम्मी को उस टाइम हार्ट अटैक आ चुका था। तो हार्ट अटैक से वो लोग जैसे भी जैसे करके गाड़ी स्टार्ट नहीं हुई जो मेरे घर पे खड़ी थी, तो किराए पे गाड़ी करके मम्मी लोग को, मम्मी को हॉस्पिटल लेके गए। तो मम्मी का बीपी गाइस करीबन 200 से भी पार था।
और 200 से भी पार था। और जैसे भी वो लोग मम्मी को वो हॉस्पिटल लेके गए तो हॉस्पिटल वालों ने ये गलती कर दी उसने कि मम्मी को ग्लूकोज़ चढ़ा दिया। और ग्लूकोज़ चढ़ाने की वजह से जो है कि बीपी तो हल्का कंट्रोल हुआ, लेकिन बीपी कंट्रोल करने के चक्कर में जो ब्रेन है हार्ट अटैक की वजह से जो दिमाग की नस फटी थी और ब्रेन हेमरेज हुआ था, सेकंड अटैक आया था, उससे ब्रेन हेमरेज की वजह से जो मुंह से ब्लड या नाक से ब्लड निकलना चाहिए था वो ब्लड नसों में पानी जाने की वजह से जम गया। और डॉक्टर ने जवाब दे दिया यहाँ से, उन्होंने कहा कि आप इनको बड़े शहर में किसी बड़े हॉस्पिटल में ले जाओ। तो जैसे वहाँ गए तो रास्ते में गाइस जाते जाते ही जैसे दीदी ने बताया कि थर्ड अटैक भी आ चुका था और थर्ड अटैक आने की वजह से मम्मी की पूरी ज़बान जो थी वो एक हिसाब से मुड़ गई थी और दांत तो पूरे जो थे वो दांत जो थे वो गड़ चुके थे जीभ में। तो हम लोग भी कैसे ना कैसे करके गाइस सोलह तारीख पंद्रह को बैठे और हम लोग सोलह की रात में दस बजे करीबन वहाँ पहुँचे हॉस्पिटल में जलंधर में। और पहुँच के हम लोग वहाँ देखें तो हॉस्पिटल में जाके तो बस लास्ट वो मोमेंट था कि जब मैं हॉस्पिटल में गया तो मम्मी वेंटिलेटर पे थी, मम्मी वेंटिलेटर पे थी, मैंने आईसीयू में गया। आईसीयू में जाके तो जो वहाँ सिस्टर थी डॉक्टर, उन्होंने हिलाया, वाइब्रेटर पे थी, उन्होंने हिलाया तो मम्मी ने मुझे देखा है, बस लास्ट टाइम हल्की सी आँख खोली है और अपना आँख खोल के मैं भी रो रहा था, मम्मी को उठा रहा था कि मम्मी आप बोल रहे थे ना आने के लिए तो मैं आ गया हूँ, उठो आप उठो। लेकिन मम्मी क्या की कि अपना जो लेफ़्ट साइड का हैंड था वो हल्का सा मेरे को देखकर हल्का सा हैंड जो थी वो उठाई और उठाई है तो मैं दूसरे साइड जाके तो मम्मी का हैंड पकड़ लिया और रो, मम्मी रो भी रहा था, मम्मी को उठा भी रहा था, मम्मी के एक आंख से पानी भी आ रहा था, लेकिन ब्रेन हेमरेज की वजह से पूरी बॉडी जो थी वो एकदम कोमा में थी, मतलब कुछ भी मम्मी को समझ में नहीं आ रहा था, खाली वो देख के हल्की सी आंख से रो भी रही थी और हल्का हाथ उठाने की कोशिश भी की थी। और वो लास्ट मोमेंट था गाइस, मुझे लगता है कि जो मम्मी ने मुझे देखा है, तो फिर भी हम लोगों ने लास्ट तक हॉस्पिटल में रखा, कोशिश भी बहुत की, बहुत कोशिश की और जो अपने तरफ से हमने हो सका था उतना पैसा भी लगाया, भगवान के आगे भी खूब रोए गिड़गिड़ाए, बहुत प्रार्थना किए, बहुत कुछ किए, लेकिन जो कहते हैं ना किस्मत में लिखा होता है वो होना ही होता है। तो फाइनली जब डॉक्टर ने जवाब दे दिया, डॉक्टर ने बोला हमने अपने तरीके से ट्रीटमेंट पूरा कर दिया है और अब आप जा सकते हो और आप जाके घर पे सेवा करो। तो हम लोगों ने 19 तारीख को मम्मी को तीन साढ़े तीन बजे वेंटिलेटर वाली वैन I और वो एम्बुलेंस और वो मम्मी को छोड़ गई घर में। और जैसे छोड़ने की वजह से फिर वो ऑक्सीजन वगैरह लगाए हैं तो ऑक्सीजन की भी व्यवस्था नहीं हो पाई, एक्चुअली एम्बो वगैरह पर रखे थे हम लोग। तो जैसे ही एम्बो वगैरह पर रखे थे तो एम्बो से हम कोशिश कर रहे थे कि मम्मी को सांस वगैरह आ जाए, आ जाए, आ जाए, ठीक हो जाए, लेकिन गाइस ऐसी स्थिति हो गई थी कि फिर ठीक वही क्या बोले कि वो रात जो हमारे लिए थी ना, वो ऐसी थी कि हम एक तरीके से ना ऐसा लग रहा था कि हमारी ज़िंदगी से ना हमारी जो शरीर से रूह अलग हो गई है। तो वही करीबन साढ़े नौ बजे के करीबन रात में मम्मी, साढ़े नौ दस बजे के करीबन मम्मी जो है डेथ कर गई थी। तो वो दिन, वो रात जो थी ना गाइस, वो तो हमें ऐसा लगता था ना कि हमारी जान, मतलब हमारी तो एक तरीके से लाइफ ही ख़त्म हो गई है। क्योंकि आप लोगों को भी पता है गाइस कि माँ बाप का साया जो रहता है वो बच्चों के सर पे कितना, और मेरी मेरी मम्मी से बहुत ज़्यादा प्यार था मेरे से, मम्मी भी बहुत ज़्यादा करती थी। और एक तरीके से हम डिप्रेशन में थे, इस वजह से मेरा वीडियो ना हम डालते थे ना मेरा वीडियो डालने का मन करता था। तो पापा लोगों ने, काफ़ी लोगों ने समझाया कि नहीं, अभी भी गाइस मुझे बिलीव नहीं होता है कि मुझे ऐसा लगता है कि मम्मी मेरे से दूर है, लेकिन वो आएगी। तो यही है कि अब तो जैसी की बात वही है कि वो आने वाली तो है नहीं, लेकिन हम अपना मन परचाने के लिए जो मर्ज़ी सोचते रहें कि आएगी आएगी, लेकिन वो नहीं नहीं आती है। और जहाँ जहाँ गाइस हम देखते हैं, जहाँ वो बैठती थी, झूला भी वैसा ही है, सोफ़े पे बैठती थी, बिस्तर पे जहाँ सोती थी, सब जगह खाली दिखती है। तो काफ़ी लोग समझाते हैं कि मत रोया करो, मत रोया करो, लेकिन क्या करें, माँ थी ना, उसकी याद आती है तो रोना तो आता ही आता है। तो यही चीज़ था गाइस। तो अब मैं कोशिश यही करूँगा गाइस कि आपको रोज़ की रोज़ वीडियो डाला करूँ, तो प्लीज़ भाई को सपोर्ट करिएगा, क्योंकि अब मेरी लाइफ में आप लोग के सिवा और कोई नहीं है। मेरे मेरे पापा हैं, वही माँ है, वही पिताजी हैं, वही बहन है, सिस्टर हैं और भैया भाभी हैं। ये तो मेरा परिवार है, लेकिन आप लोग भी मेरा परिवार है। तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट करिए गाइस। अब तो मैं जॉब छोड़ के भी आ गया हूँ वहाँ सिंगरौली से, तो प्लीज़ सपोर्ट करिएगा। और मेरी मम्मी का एक सपना था कि मेरा बेटा जो है वो यूट्यूब यूट्यूबर बने बहुत बड़ा, लेकिन आप लोग के प्यार और सपोर्ट के बिना मैं ये काम नहीं कर सकता हूँ। प्लीज़ गाइस सपोर्ट करिएगा, सपोर्ट करिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो अगर वीडियो को लाइक भी करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, और प्लीज़ दुआ करिएगा कि मेरी मम्मी की आत्मा को शांति मिले। मिलते हैं गाइस आपसे नेक्स्ट वीडियो में।